Madhubani Painting भारतीय चित्रकला की एक ऐसी शैली है जो भारत के साथ पड़ोसी देश नेपाल में भी काफी प्रचलित है। लोक चित्रण की इस शैली को आगे बढ़ाने में जुटे हैं रांची के एक शख्स। देखते हैं ये रिपोर्ट।
रांची के मोरहबादी इलाके के रहने वाले Shambhu Nath Choudhary पर कला की देवी सरस्वती की विशेष कृपा है। Madhubani Painting और कोहबर कला के क्षेत्र में Shambhu Nath Choudhary की पहली गुरु का स्थान उनकी मां को प्राप्त है। लोक चित्रण की इस विरासत को Shambhu Nath Choudhary नई पीढ़ी तक बढ़ाने के लिए प्रयासरत दिखते हैं।
Madhubani Painting है विलुप्त होते जा रहा है, तो इसके लिए मैंने क्या किया कि बच्चों लोगों को सिखाना शुरू किया ताकि ये जो संस्कृति हमारी है, ये जो कला है, ये सुरक्षित हाथों में रहे, ये बची रहे। और हमारे जो प्रधानमंत्री हैं वो भी लोक कला को बहुत महत्व देते हैं और चाहते हैं कि कुछ जो है कुटीर उद्योग में इसका काम को आगे बढ़े इस चीज़ को लेके।
केंद्र सरकार द्वारा लोक कला और कलाकारों को आगे बढ़ाने के कदम को Shambhu Nath Choudhary सराहनीय बताते हैं। इनके बनाए पेंटिंग रांची के हटिया रेलवे स्टेशन की शोभा बढ़ा रहे हैं। इसके साथ ही विदेशों तक इनकी पेंटिंग ने अपनी पहचान बनाई है।
आप जब हटिया स्टेशन जाएंगे तो जो पहला दो पेंटिंग वो मेरा ही बनाया हुआ है। मैंने रांची झारखंड में नहीं, में ही नहीं वरन विदेशों में भी, न्यू जर्सी में भी मेरे पेंटिंग का उपयोग किया गया है और बहुत बड़े घरों में इसका मेरा पेंटिंग को शोभा बढ़ा रहा है ये मिथिला पेंटिंग।
Shambhu Nath Choudhary की पत्नी रूपम चौधरी को इस बात की अधिक खुशी है कि उनके पति एक शिक्षक के साथ-साथ कला के क्षेत्र में भी अपनी पहचान बनाने में सफल हुए हैं। वहीं रश्मि अपने पिता की तरह पढ़ाई के साथ लोक चित्रण में भी काफी रुचि रखती हैं।
और बच्चा लोग को जहाँ पेंटिंग सिखाते हैं, बच्चा लोग हम लोग को बहुत लगता है अच्छा जो सर सिखाए हैं बहुत अच्छा बन अथी करते हैं।
और ये अ, मैं भी करती हूँ जब मुझे टाइम मिलता है। ये सिर्फ अ, मतलब ऐसे ही टाइम पास के लिए नहीं है, बल्कि कंसंट्रेशन पावर भी बढ़ाता है, हमें अपने पढ़ाई में भी मेरी मदद करता है। और जैसे कि हमारा C B S E curriculum निकला है कि हमें अ, मतलब पढ़ाई के साथ साथ आर्ट वर्क भी करना है, तो उसमें भी ये मुझे बहुत हद तक मदद करता है।
देश के अलग-अलग हिस्सों में कई ऐसी परंपराएं और लोक कला हैं जिनकी एक विशिष्ट पहचान है। मधुबनी चित्रण और कोहबर कला भी इनमें से एक है जिसे संरक्षण और संवर्धन की जरूरत है। रांची से कर्मवीर की रिपोर्ट।